देश को आजाद हुए 75 साल बीत गए, लेकिन आज भी कुछ गांव ऐसे हैं जहां की पंचायतें न तो संविधान को मानती हैं और न ही कानून को मानती हैं। इन पंचायतों में पंचों का फैसला ही सर्वमान्य है। ताज़ा मामला मध्य प्रदेश की खरगोन जिला मुख्यालय से लगभग 100 किलोमीटर दूर ग्राम मलगांव का है। इस गांव में जायसवाल समाज के 3 परिवार विगत 8 महीनों से अछूतों की तरह जिंदगी जी रहे हैं। वजह है यहाँ की पंचायत ने इन परिवारों का सामाजिक बहिष्कार कर दिया है। परिवार के सदस्य गांव में किसी से बात नहीं कर सकते और न ही गांव के लोग इन्हें कोई सामान देने को तैयार है। पंचायत के फरमान के अनुसार अगर गांव में किसी व्यक्ति ने इन परिवारों से बात की या कोई सामान देने की कोशिश की तो उन्हें 5100 रुपये का जुर्माना चुकाना पड़ेगा।
और हमको एक छोटे से विवाद के कारण गांव से बंद कर दिया गया है। हम यहाँ किसी से बात नहीं कर सकते, किसी के घर नहीं जा सकते, कोई हमारे घर नहीं आ सकता, किसी प्रकार की कोई सुविधा नहीं हम ले सकते। दूध, सब्जी, मूलभूत सुविधाएं, कटिंग करवाने अगर सैलून में जाए तो वो भी हमें मना कर देता है। मतलब कुल मिला के किसी भी प्रकार की सुविधा हमको यहाँ गांव में वो लोग देने नहीं देते।
कोई व्यक्ति बात नहीं करता,
कोई बात नहीं करता व्यक्ति।
क्यों नहीं कर पा रहे?
बस यही कारण है, उन्होंने ऐसा दबाव दे दिया है कि अगर कभी आप उनसे बात करोगे, मजदूर वर्ग रहते हैं यहाँ पर, और उन्होंने उनको भी दबाव ऐसा दे दिया कि अगर आप उनसे बात करोगे तो 5100 रुपये दंड लिया जाएगा और आपको भी बंद कर दिया जाएगा।
बच्चे को भी कुछ तकलीफ हो तो दाई माई नहलाने भी नहीं आती, बहुत परेशान हुए। एक रात तो हम बहुत रोए बच्चा के, कोई बच्चे को मालिश करने वाली भी नहीं आई, वो बच्चे को यहाँ हंसली भरा गई थी। तो
दरअसल ये पूरा मामला गांव में गुर्जर समाज एवं जायसवाल समाज के 2 युवकों के बीच हुए विवाद से शुरू हुआ था, जो बाद में सामाजिक स्तर पर पहुंच गया और ग्रामीणों ने पंचायत बुला ली। ग्रामीणों के कहने पर पंचायत ने भी परिवार का सामाजिक बहिष्कार कर दिया। परिवारों ने प्रशासन से भी गुहार लगाई है, लेकिन पुलिस के अधिकारी भी पंचायत के फैसले के खिलाफ कुछ नहीं कर पाए।
वहाँ एक परिवार का विवाद, एक परिवार के बच्चे ने कहीं मुझसे मगजमारी करी, इनके विवाद हुआ। उन्होंने उन लोगों ने सामाजिक विवाद बना के क्या उसको बहिष्कार किया उसका। उसके बाद में उन्होंने यहाँ पर मारा कूटी करी, पुलिस केस भी चल रहा है। इसके बाद में उन्होंने यहाँ पर हमारे प्रतिबंध लगवा दिया पूरे गांव के दबाव दे के कि इनसे जो व्यवहार करेगा, बातचीत करेगा, उससे 5100 रुपये दंड लिया जाएगा और इनके साथ में जो कि इनकी खेती बाड़ी में काम करेंगे क्या उनको गांव से भगाया जाएगा। ये तो भूखे मरेंगे, तुमको इनके साथ में भूखा मरना पड़ेगा। ये मेरे को मेरे किराना दुकान का जो सामान ख़राब होने वाला था, मेरे को आखिरी में सब किराना दुकान 50-60 हज़ार सामान किराना दुकान का खाली करके मेरे को जलाना पड़ा उसको ख़राब होने की वजह से। और इस बात को 6-7 महीने हो गए।
सब कुछ अच्छा था, पर अभी फिलहाल में 6-7 महीने से ये व्यक्तियों ने ज़बरदस्ती मेरे को भी इल्ज़ाम लगाया। मेरा भतीजे से झगड़ा हुआ, मैं तो गांव में रहता हूँ और उसके मैं सनावत गया हुआ था, 10 बजे रात को आया, उस झूठे केस में इन्हें कुत्ता मार के गिरा दिया और मेरे को 2 दिन पुलिस थाने में बंद करवा के रखा।
आखिर में फैसले से तंग आकर परिवार के लोगों ने बड़वाह में जायसवाल समाज के बड़े पदाधिकारियों के सामने अपनी बात रखी। निर्णय लिया गया कि 17 मार्च को जायसवाल समाज गांव में अछूत आंदोलन करेगा। पैरों में चप्पल नहीं पहनेंगे, मंदिर के सामने से नहीं गुजरेंगे, कमर के पीछे झाड़ू बांधेंगे, आगे ढपली लगाएंगे।
इस आंदोलन में गांव के अनुसूचित जाति के लोग भी शामिल होंगे, क्योंकि उनका कहना है कि समाज के लोगों के साथ भी छुआछूत होती है। मंदिरों में जाने से रोकते हैं, राम जी की प्रभात फेरी में जाने से भी भगाते हैं, पंगतों या मीटिंग में अलग से बिठाते हैं।
अंततः हमने हमारे समाज की शरण ली और समाजजनों ने मीटिंग बुलाकर ये 17 तारीख को आंदोलन करने का फैसला लिया है।
क्या आंदोलन में क्या करने जा रहे हैं?
आंदोलन में हमारी समाजजन झाड़ू बांधेंगे पीछे, आगे डपली बांधेंगे, चप्पल नहीं पहनेंगे और मंदिर के सामने से नहीं निकलेंगे। और हमको अगर अछूत घोषित किया है तो हम अछूती बन के रहेंगे।
जैसे प्रभात फेरी हुई, उसमें हमारे लोगों को जाने नहीं देते और मंदिरों में जाने नहीं देते। मंदिरों का बोलते हैं कि इनको मंदिरों में जाने मत देना।
पूरे जान देते।
हम भलाई समाज से हैं, अछूत लोग हैं, इसलिए कि देश आज़ाद हो गया पर हम तो आज भी गुलामी हैं, हमारे कोई आज़ादी नहीं मिली। और सरपंच आज भी बोलता है कि तुम तुम्हारी शिकायतें वापस ले लो, नहीं तो तुम्हारे को कोई पंचायत का गवर्नमेंट का जो भी लाभ आएगा तुम्हारे कुछ लाभ नहीं मिलेगा।
इधर पूरे मामले को लेकर सरपंच ओम पटेल ने कहा कि विवाद के बाद गांव में शांति कायम करने के उद्देश्य से ग्रामीणों की मांग पर केवल 3 परिवारों के लिए फैसला लिया गया था, जबकि गांव में जायसवाल समाज के कुल 8 परिवार हैं। बाकी परिवारों पर कोई पाबंदी नहीं है। सभी समाज मिलजुल कर रहती है। छुआछूत की बात गलत है। जुर्माने की बात पर कहा कि किसी व्यक्ति से जुर्माना नहीं लिया गया है, न ही किसी व्यक्ति को परिवार से बात करने पर रोका जा रहा है।
वो बहुत बड़ा माहौल था। मतलब उस टाइम क्या है कि इस तरीके से झगड़े हुए थे, प्रशासन को और ये सभी को अवगत कराया गया था। अगर इस तरीके से गांव के और समाजजन अगर यह डिसीजन नहीं लेते तो और बहुत बड़ा हादसा हो सकता था। इसको हमने शांत करने के हिसाब से लिया था। बाकी किसी से ना तो पैसे लिए हैं, ना किसी को बात करने का मना करा है। आप स्वतंत्र हैं, आपको जहाँ भी जाना हो जा सकते हैं, जिसको जो करना है कर सकते हैं। इसमें ग्राम के और जो भी वरिष्ठ है, सज्जन है, इनमें किसी का इंटरफेयर नहीं है, किसी का लेना देना नहीं है, अपनी अपनी इच्छा है। और हम चाहते हैं कि सभी समाज, सभी जाति, सभी वर्ग के लोगों का हम सम्मान करते हैं और करते रहेंगे।
Local 18 के लिए खरगोन से दीपक पांडे की रिपोर्ट।